Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Vaishnavi Waghule. तो आज का टॉपिक है COMMERCIAL PILOT लाइसेंस क्या है, उसके रिक्वायरमेंट्स एंड एलिजिबिलिटी। अब अगर आप लोगों ने मेरे चैनल के पहले वीडियोस देखे होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि इस टॉपिक पे या इन टॉपिक्स पे मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए थे, बट वो थे इंग्लिश में। तो अब उन सारे टॉपिक्स पे मैं एक प्रॉपर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाऊंगी हिंदी में। तो देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। बट उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें and do press the bell icon. तो बेसिकली दो टाइप्स के पायलट होते हैं, एक है एयरफोर्स या मिलिट्री पायलट और सेकंड है COMMERCIAL PILOT। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं COMMERCIAL PILOT, उसके रिक्वायरमेंट्स एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। मिलिट्री पायलट्स या एयरफोर्स पायलट्स COMMERCIAL PILOT से बहुत अलग होते हैं। तो COMMERCIAL PILOT एक टाइप का पायलट होता है जो एक स्पेसिफिक एयरक्राफ्ट उड़ाता है किसी पर्टिकुलर एयरलाइन के लिए on the basis of a licence जो कि इशू होता है इंडियन अथॉरिटी के थ्रू। अथॉरिटी का नाम है directorate general of civil aviation.
तो COMMERCIAL PILOT बनने के लिए सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट्स है 10+2 with physics and mathematics. In case physics और मैथमेटिक्स आपके सब्जेक्ट नहीं थे ट्वेल्थ में, तो आप इसके लिए अलग से एग्ज़ाम दे सकते हो under NIOS, that is National Institute of Open Schooling. दूसरा है class 2 and class 1 medical assessment. इसके ऊपर एक प्रॉपर इंफॉर्मेटिव वीडियो रहेगा नेक्स्ट, बट अभी के लिए मेडिकल असेसमेंट सिर्फ इतना कि आप फिजिकली फिट हो पायलट का जॉब करने के लिए। नेक्स्ट है एज। अब हम बात कर रहे हैं COMMERCIAL PILOT लाइसेंस की, तो COMMERCIAL PILOT लाइसेंस बनने के लिए हमारी मिनिमम एज होनी चाहिए 18 इयर्स एंड अबव। तो अगर आप लोग COMMERCIAL PILOT ट्रेनिंग के बारे में सोच रहे हो तो ये तीन रिक्वायरमेंट्स मैंडेटरी है, या ये कहे ये तीन चीज़ें अटमोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 2 और क्लास 1 मेडिकल असेसमेंट के बारे में। ये वीडियो शॉर्ट इसलिए रखे हैं ताकि आप लोग जंबल अप ना हो जाए बहुत सारे नॉलेज के साथ। एक प्रॉपर सीक्वेंस वाइज हम ये रिक्वायरमेंट समझेंगे। That is all for this video. जिन चीज़ों को हम लोग इन वीडियोस में कवर कर रहे हैं, अगर उनके अलावा आपको कोई और क्वेरीज है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो या इंस्टा पे डीएम कर सकते हो। And thank you for watching this video.